हेलो गाइस, आप देख रहे हो cricket With Vishal. गाइस ये वीडियो सभी फास्ट बॉलर्स के लिए है। आज मैं आपको बताऊंगा, अगर आपको एक अच्छा फास्ट बॉलर बनना है तो कभी भी लाइफ में ये तीन बड़ी गलती मत करना। अगर आप ये गलती करोगे तो मैं हंड्रेड परसेंट बोल रहा हूँ गाइस, आप कभी भी एक अच्छे फास्ट बॉलर नहीं बन सकते हो। और तीनों गलतियाँ गाइस ध्यान से सुनना, मैं ये नहीं बोलूँगा कि लास्ट वाली अच्छी है, तीनों ही गलतियाँ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो गाइस पूरा देखना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
Let the darkness take control.
सबसे पहली गलती के बारे में बात करते हैं गाइज। अगर आप Fast Bowling करते हुए लंबे लंबे स्पेल डालते हो, मतलब डेली आप रोज़ बहुत ज़्यादा ज़्यादा ओवर डालते हो और आप सोचते हो कि उससे पेस इंक्रीज़ होगा, तो गाइज आज ये अपने दिमाग से आप बात निकाल दो कि आप दस दस बीस बीस ओवर एक ही स्पेल में डाल रहे हो और आप सोच रहे हो कि फेंकना है ज़्यादा पेस इंक्रीज़ होगा, तो गाइज ऐसा कुछ भी नहीं है। आप लंबे स्पेल डालने से पेस इंक्रीज़ नहीं होता है। तो ये बात आज आप जान लो। सबसे पहली गलती बहुत मेरे भाई बिगिनर्स करते हैं, बहुत देर तक बॉल डालते हैं नेट्स में, उससे गाइज आपकी बॉडी अनफिट हो जाएगी। आप आपकी क्या है, फास्ट बॉलर्स की लाइफ गाइज वैसे भी कम होती है और आप उसको मिसयूज़ करोगे, आप उसकी ओवर ट्रेनिंग करोगे तो गाइज वैसे भी आपका ज़्यादा लाइफ नहीं होगा Fast Bowling के लिए। तो आप ये गलती आज से करना बंद कर दो। लंबे स्पेल आपको नहीं डालने, आपको छोटे छोटे स्पेल डालने हैं, पाँच से छः ओवर आप डाल सकते हो। अगर लंबे डालने तो वीक में आप एक दिन डाल सकते हो, आठ आठ ओवर तक का स्पेल आप डाल सकते हो, इससे ज़्यादा स्पेल मत डालो, वरना आपकी बॉडी को गाइज अनफिट होने का चांस उतना ही ज़्यादा है। तो लंबे स्पेल गाइज एक दिन डालने वीक में, ना कि आप रोज़ डाल रहे हो। आप अपना शेड्यूल बना सकते हो, एक दिन आप अपना नेट सेशन कर सकते हो, एक दिन आप मैच खेल सकते हो, एक दिन आप फिटनेस कर सकते हो, एक दिन आप जिम ट्रेनिंग कर सकते हो। तो ऐसे आपको अपना पूरा शेड्यूल बनाना है। एक दिन आप स्ट्रेंथ ट्रेनिंग कर सकते हो, बॉडी वेट ट्रेनिंग कर सकते हो, ऐसे करना है। जब भी जाके आपका स्ट्रेंथ आएगी पूरी बॉडी में, जब भी जाके आपका पेस इंक्रीज होगा। तो सबसे पहला गाइज ये है। अब बात करते हैं गाइज दूसरी गलती के बारे में जो ज़्यादातर फास्ट बॉलर करते हैं। नेट्स में कुछ भी माइंडसेट से बॉल नहीं डालते, मतलब जब आप नेट्स करते हो तो आपका माइंडसेट कुछ नहीं होता है, आप सिंपल जाके बॉल डालते हो। तो हमेशा आपको ध्यान रखना है, जब भी आप नेट्स कर रहे हो, प्रैक्टिस मैच कर रहे हो, उसी से ही आपका पूरा मोमेंटम सेट होगा, मतलब पूरा आपका मोमेंटम सेट होगा। जब आप मैच खेलोगे, अच्छी टूर्नामेंट खेलोगे, तो आपको हमेशा जब भी आप अपना नेट करो तो आपको माइंड सेट होना चाहिए कि कौन से बैट्समैन को आपको कहाँ डालना है, कब आपको बाउंसर लगाना है, आपको पूरा मैच के हिसाब से बॉल डालना है। मैच सिनेरियो बनाना पड़ेगा आपको नेट्स के अंदर। बड़े बड़े बॉलर गाइस ऐसे ही करते हैं और मैं खुद यूज़ कर सकता अपना करता हूँ जब भी नेट्स करता हूँ कि ये आउट स्विंग डालनी है, अगली छः बॉल इन स्विंग डालनी है, आगे मुझे बाउंसर लगाना है। आप भी ऐसे ही करना पड़ेगा जब जाके आप इंप्रूव होगे। आप डेली अपना काउंट करना है, वाइड कितना डाल रहे हो नेट्स के अंदर बोल रहा हूँ। नेट्स के अंदर बहुत आ, मैं भी अकेडमी हूँ, मेरे अकेडमी के लड़के भी गाइस ज़्यादा नेट में ध्यान नहीं देते, वो आते हैं बॉल डालते हैं, वो सोचते हैं दो तीन तेज़ डालना है, वो उनका ये माइंडसेट नहीं होता कि मुझे बाउंसर कब लगाना है, कौन सा बैट्समैन नया है, कब मुझे कितना मैंने वाइड डाला है, कब मुझे यॉर्कर डालना है, कब लास्ट राउंड खेलना है बैट्समैन। तो ये सब आपको देखना पड़ेगा जब आप नेट्स कर रहे हो। आपको पहले ही सोचना पड़ेगा कि सामने बैट्समैन खड़ा है तो वो किस माइंडसेट से खड़ा है, वो क्या करने वाला है, उसने पिछला बॉल कैसे खेला। उसका फ़ायदा क्या होगा, जब भी आप अपना मैच में खेलोगे तो उस टाइम आपको बहुत फ़ायदा होगा जब भी आप तैयार होगे पहले ही, क्योंकि आपको नेट में ऐसे प्रैक्टिस की हुई है आपने कि जब आप एक बॉल पे छः रन चाहिए, मतलब आप लास्ट राउंड फेंक रहे हो तो उस टाइम उस टाइम बैट्समैन पूरा उड़ाते हैं, तो आप तैयार होगे जब भी आप लास्ट ओवर डालोगे मैच में। तो ये फ़ायदा होता है नेट्स में, आपको सीरियसली करना है। दूसरा बात, आपको ऐसे नहीं करना कि ऐसे ही नेट चल रहा है, उससे कुछ फ़ायदा नहीं होगा। तो ये बड़ी गलती है। दूसरी, इसको आज ही करना बंद कर दो अगर नेट आप मजाक में करते हो, जब भी आपको नेट करने का मौका मिलता है। अब बात करते हैं तीसरी गलती के बारे में। गाइज, इंप्रूवमेंट लेवल ज़्यादातर फास्ट बॉलर नहीं करते। मतलब आज आप जो अकेडमी में आए हो, आप जो आज एज ए फास्ट बॉलर खेल रहे हो, एक साल बाद भी वही नज़र आते हो। मैंने बहुत फास्ट बॉलर ऐसे देखे हैं। तो अगर आप एज ए फास्ट बॉलर मेरी वीडियो देख रहे हो तो गाइज, अगर आपको कोच ने आज आपको ये बता दिया कि हाँ आपका स्विंग नहीं है, आपको स्विंग पे काम करना है, तो अगले सिक्स मंथ में आपको उसको टारगेट देना है अपने आप को। अगर आपको किसी सीनियर ने आपको बता दिया कि आपकी ये चीज़ कमज़ोर है, आप यॉर्कर अच्छा नहीं डालते हो, तो आपको उसमें महारत बनना है, उस पर आपको काम करना है कंटिन्यू, जब भी जाके आप एक अच्छे बॉलर बनोगे। मैंने बहुत ज़्यादा फास्ट बॉलर ऐसे देखे हैं जो आज भी ऐसे ही थे और दो साल बाद भी अब भी ऐसे ही है। मतलब आज 120 डाल रहे हैं, दो साल बाद भी 120 डाल रहे हैं। आपको ऐसे आप कभी भी अच्छा आईपीएल नहीं खेल सकते हो, इंडिया नहीं खेल सकते हो। अगर आपको इम्प्रूव करना है as a cricketer, as a bowler, तो आपको टारगेट देना पड़ेगा अपने आप को अगले तीन महीने का कि मुझे तीन महीने में अपनी पेस इंक्रीज़ करना है, मुझे तीन महीने में अपना बाउंसर लगाने हैं अच्छे वाले। ऐसे अपने आप को आपको टारगेट देना पड़ेगा। अगर आपके कोच ने, आपके सीनियर प्लेयर ने, आपके अकेडमी में जो अच्छे बॉलर हैं उनसे आप सीखोगे वो क्या करते हैं, वो क्यों जाके इतना बेस्ट बने, जब जाके बनोगे। अगर आप ऐसे ही अपने आप को एवरेज समझ रहे हो तो गाइस कभी भी आप एक अच्छे फास्ट बॉलर नहीं बन सकते हो। इसलिए मैंने आपको ये टिप बताई लास्ट वाली, अपने आप को आपको इंप्रूव करना है। आप जो आज हो अगले सिक्स मंथ में आपको टारगेट देना है अपने आप को कि हाँ मैं आज यहाँ पे हूँ, अगले सिक्स मंथ में मुझे यहाँ पे जाना है। और साथ साथ में अपनी फिटनेस भी इंप्रूव करनी है और साथ साथ में अपने जो भी स्किल है, आप बाउंसर नहीं लगाना आता है आपको, यॉर्कर नहीं लगाना आता है, आपको अपना स्विंग करना नहीं आता, तो थोड़ा थोड़ा सब पे काम करना है। शुरू के तीन महीने आप स्विंग पे काम करो, फिर बाउंसर अच्छे लगाने सीखो, फिर यॉर्कर, जब भी जाके आप एक कंप्लीट फास्ट बॉलर बनोगे। और गाइस फिटनेस सभी फास्ट बॉलर्स के लिए ज़रूरी है। तो लास्ट में आपको बता दो, आप फिटनेस भी करें, अपना फिटनेस पे भी काम करें। और ये चीज़ें सबके लिए मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप मेरे चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर ले, आपको पूरा वीडियो मिल जाएगा। और गाइज इंस्टाग्राम पे भी आप अपने भाई को सपोर्ट कर सकते हो, Cricket With Vishal, वहाँ पे भी जाके आप सर्च करके आपको मिल जाएगा। वहाँ पे मैं वीडियो डालता हूँ अपनी शॉर्ट वीडियो, और मैसेज ज़रूर करें, कमेंट कर सकते हैं, वहाँ पे मैसेज कर सकते हैं जो भी आपकी क्वेरी हो। और मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys.